Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आपने बहुत सारे पैक लगा लिए और आप अपने hair growth को प्रमोट करना चाहते हो बट आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा, इसका रीज़न ये नहीं है कि पैक में कोई ख़राबी है। एक्चुअली आप सही कॉम्बिनेशन से ही किसी पैक को यूज़ नहीं कर रहे या आपको उसकी प्रॉपर जानकारी नहीं है और आप बस किसी से मतलब पूछ लिया और अपने पैक अडॉप्ट करने शुरू कर दिए। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि आप जो यूज़ कर रहे हैं वो क्या है, क्या वो सही कॉम्बिनेशन से यूज़ कर रहे हैं। हम hair growth को प्रमोट करना चाहते हैं तो उसके लिए इंग्रेडिएंट भी वही होने चाहिए जो रियलिटी में आपके फॉलिकल्स को ओपन करके उसमें थिकनेस इंक्रीज़ करके और ब्लड सर्कुलेशन को रेज करके आपकी hair growth को प्रमोट करते हैं। तो आज का वीडियो आपके लिए ही है जिसमें मैं आपको सही जानकारी दूंगी। एक ऐसा पैक बताऊंगी जिससे कि आपके बालों की ना सिर्फ ग्रोथ बढ़ेगी, वो सिल्की, शाइनी और स्मूथ भी हो जाएंगे। एक्चुअली हमारे जो हेयर होते हैं वो कैरेटिन प्रोटीन नाम से बने होते हैं और जो हमारा हेयर होता है शुरू से लेके एंड तक ब्रेक नहीं होना चाहिए, वो बिल्कुल लंबा ही तभी होता है जब उसमें प्रोटीन जो है वो अच्छे से बूस्ट हो रहा हो। लेकिन अकॉर्डिंग टू एज कह लो या फिर ज़्यादा केमिकल हमने यूज़ कर लिए उसकी वजह से हमारी स्कैल्प के अंदर कैरेटिन बूस्ट नहीं हो पाता। बस हमने उसी पे वर्क करना है, मतलब ये पैक आपकी स्कैल्प पे वर्क करेगा जिससे कि आपके बालों की ग्रोथ बढ़ने वाली है, आपके हेयर फॉलिकल्स जो हैं वो ओपन हो जाएंगे। अगर हेयर फॉलिकल बंद हैं तब भी कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि अगर हेयर फॉलिकल है बंद है उसे ओपन करके नया बाल लाया जा सकता है। बस वर्क कैसे करना है इस पैक में देखिए। सबसे पहले आपने लेना है curd. Curd जो है आपका घर का बना होना चाहिए, मार्केट बेस्ड बिल्कुल नहीं लेना। ये बायोटिन रिच होता है, प्रोटीन भी होता है, ये आपके बालों की कंडीशंस को बहुत अच्छे से बूस्ट कर देगा। मेन बेस है आपके इस पैक का curd, जो कि आपके बालों की हेल्थ को सुधारते हुए बालों को सिल्की, सॉफ्ट और स्ट्रेट भी बनाएगा और कैरेटिन को भी बूस्ट करेगा। Curd बस यही चीज़ है कि मेन आपने घर का बना लेना है, मार्केट बेस्ड बिल्कुल नहीं लेना। सेकंड जो इंग्रेडिएंट आपने इसमें ऐड करना है hibiscus पाउडर। ये आपको मार्केट से अवेलेबल हो जाएगा, नहीं तो आप क्या कर सकते हो, इस hibiscus फ्लावर को और इसकी पत्तियों को सुखा लीजिए और उनका पाउडर बना लीजिए। एक चम्मच आपने उसमें दही में ऐड करना है। Hibiscus आपके बालों की ग्रोथ को प्रमोट करता है। Hibiscus की जो पत्तियां होती हैं वो और भी ज़्यादा नरिशमेंट प्रोवाइड करती हैं, हेयर फॉलिकल्स को मजबूत करती हैं, नया बाल भी लाती हैं और हेयर लेंथ को भी प्रमोट करती हैं। जड़ अगर सही है, रूट अगर सही है तो बाल लंबा अपने आप ही होगा, ठीक है। तो हम स्कैल्प पे वर्क कर रहे हैं, हेयर फॉलिकल्स पे वर्क कर रहे हैं, तो ये इंग्रेडिएंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मैंने यहाँ पे, अगर आपको पत्तियाँ अवेलेबल नहीं हैं, खाली फ्लावर का भी आप अगर यूज़ करते हो तब भी अच्छी बात है, लेकिन मैं हमेशा अपने वीडियो में पूरी जानकारी देना जो है वो ज़रूरी समझती हूँ, क्योंकि अधूरी जानकारी कभी भी आपको सही ट्रैक पे नहीं ले जा सकती। जो थर्ड इंग्रेडिएंट हमने यूज़ करना है वो है मेथी पाउडर।
आपने पाउडर ही लेना, एक चम्मच मेथी पाउडर लीजिएगा जो प्रोटीन को बूस्ट करेगा आपके बालों में। और थोड़ा सा मैसी सा हो जाता है हमारा पैक क्योंकि इसमें केराटिन प्रोटीन है, नेचुरल प्रोटीन है, आपके बालों में सॉफ्ट और शाइन भी लाएगा ये मेथी पाउडर। मेथी पाउडर से रिलेटेड मैं बहुत सारी वीडियोस जो हैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, नहीं देखी तो आप चैनल को चेकआउट कर सकते हो, नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दूँगी, प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो अब हमने एक चम्मच मेथी पाउडर ऐड करना है जो आपके बालों की सॉफ्टनेस को बढ़ाएगा, आपके बालों को हेल्दी करेगा। जो लास्ट इंग्रेडिएंट हमने यूज़ करना है वो है आंवला पाउडर। यहाँ पे मैं ग्रीन आंवला शो कर रही हूँ, विंटर का सीज़न है, ये अवेलेबल हो जाएगा, इन्हें सुखा के इनका पाउडर भी बना सकते हो, नहीं तो मार्केट से अवेलेबल हो जाएगा आपको। आंवले पाउडर को आप उसके बारे में बिल्कुल अच्छे से जानते हो कि अगर आप आंवला का इंटेक भी करते हो रूटीन में तो आपके बालों में नई जान आ जाएगी, क्योंकि बालों में blackishness, premature greying hair की प्रॉब्लम सब दूर हो जाती है अगर आप आंवले का कंजम्पशन करते हो। लेकिन हम यहाँ पे एक्सटर्नल एप्लीकेशन की बात कर रहे हैं तो आंवला रूट पे भी बहुत अच्छे से वर्क करता है। तो आपने ड्राई आंवला पाउडर ले लेना है, इसको भी ऐड करना है। इस पैक को अच्छे से मिक्स करके अपने हेयर लेंथ पे लगाना है और स्कैल्प पे भी आधे घंटे बाद आपने हेयर वॉश कर देने हैं। देख लीजिएगा आपके बालों की कंडीशन बहुत अच्छी हो जाएगी, नए बाल भी आएंगे, हेयर लेंथ भी बढ़ेगी, आपको विजिबल रिजल्ट मिलेंगे। 10 से 5 इंच जो है आपकी हेयर लेंथ बढ़ने वाली है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इस चैनल पर आपको बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिलती है, मैं ऑलवेज वही इन्फॉर्मेशन शेयर।